तो कहानी की शुरुआत में हमें एक प्लेन को दिखाया जाता है जो कि मॉस्को के लिए रवाना हो रहा था। यहाँ पर हम लेरिसा और बक नाम करके दो जोड़े को दिखाया जाता है। ये लोग हनीमून मना करके मॉस्को जा रहे थे क्योंकि मॉस्को में ही इनका घर है। अब एक एक करके सभी लोग प्लेन के अंदर जाकर के बैठ जाते हैं और कुछ ही समय के बाद जो प्लेन थी वो उड़ान भर देती है। हवा में प्लेन अच्छे से उड़ रहा था, कमांडर इन्हें अच्छे से सब कुछ कमांड दे रहा था, लेकिन हर बार किस्मत अच्छी नहीं होती है। जैसे कि इस समय आर्मी का एक हवाई जेट इन लोगों के जहाज के ऊपर से गुजरता है, जिसकी वजह से इनके जहाज में छेद हो जाता है, क्योंकि गलती से वो जेट प्लेन से आकर के टकरा गया था। छेद तो थोड़ा सा हुआ था, लेकिन धीरे धीरे वो काफी बड़ा हो जाता है और इस तरीके से लगभग प्लेन तीन हिस्सों में अलग अलग हो जाता है। प्लेन के आगे और पीछे का हिस्सा नीचे गिर गया था, लेकिन जो बीच वाला हिस्सा था उसमें लेरिसा थी और उस हिस्से के साथ में लेरिसा भी धीरे धीरे नीचे आ रही थी। अब यहाँ पर दोस्तों सीन कट होता है और हमें काफी समय पहले का सीन दिखाया जाता है। ये उस समय का सीन है जब लेरिसा मॉस्को छोड़ करके पढ़ने के लिए बाहर चली गई थी, लेकिन पढ़ाई पूरी करने के बाद जब लेरिसा लौट करके मॉस्को वापस आती है तब बक उसे लेने के लिए सबसे पहले जाता है। वैसे इन दोनों में पहले से ही बहुत प्यार था, लेकिन पढ़ाई की वजह से दोनों में दूरियां बन गई थी। ये दोनों अपनी मर्जी से एक दूसरे से शादी करना तो चाहते हैं, लेकिन घर वाले थोड़ा आनाकानी कर रहे थे। रात हो जाने के बाद बक लेरिसा को छोड़ने के लिए उसके घर पर जाता है। लेरिसा की जो माँ है उनका नाम है लीसा और वो चाहती हैं कि लेरिसा बक से शादी कर ले, मतलब कि लेरिसा की माँ को इस बात से कोई तकलीफ नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ जो बक की माँ है वो उसके ऊपर बहुत भड़की हुई है, क्योंकि वो लेरिसा से मिल करके आ रहा था और उसकी माँ नहीं चाहती है कि वो उससे जा करके मिले। बक की माँ उससे कहती है कि लेरिसा हमारे लायक नहीं है, तुम उससे शादी मत करो, लेकिन अगर फिर भी तुम उससे शादी करना चाहते हो तो मेरे घर को भूल जाना, मैं उस लड़की को अपने घर में कभी नहीं रखूंगी। बक को अच्छे से पता था कि शादी के लिए उसकी माँ कभी नहीं मानेंगी। अगर उसे लेरिसा से शादी करना है तो उसे अपने माँ के खिलाफ में जाकर के शादी करना होगा। और एक दिन कुछ ऐसा ही होता है, वो लेरिसा के खातिर अपना घर छोड़ करके चला आता है। वो उससे शादी करता है। ये दोनों मिल करके एक घर बसाते हैं। घर को चलाने के लिए रात के समय में बक काम करता था। दोनों साथ मिल करके एक अच्छा घर बना चुके थे। एक दिन लेरिसा की माँ लीसा अपने परिवार को लेकर के इनके घर पर आती है डिनर करने के लिए और मुलाकात भी करनी थी, क्योंकि इनके इस शादी से लीसा को कोई आपत्ति नहीं थी। अब एक दिन बक लेरिसा को लेकर के एक मूवी देखने के लिए जाता है। वो मूवी प्लेन क्रैश के ऊपर बनाई गई थी, जो कि सच्ची घटना पर आधारित थी। उस मूवी को देखने के बाद जब लेरिसा बाहर आती है तब वो वॉशरूम में जाती है, लेकिन वॉशरूम में जाने के कुछ समय के बाद जब वो बाहर आती है तब उसे बाहर की तरफ कोई नहीं दिखाई देता है, पूरा थिएटर खाली पड़ा हुआ था।
जब वो थिएटर के बाहर देखती है तब उसे सिर्फ जंगल दिखाई दे रहा था। अब वो जंगल के अंदर जैसे ही जाती है तभी उसे वो प्लेन दिखाई देता है जो कि क्रैश हो चुका था। और यहाँ पर लेरिसा खुद को देखती है जो कि जख्मी हालत में पड़ी हुई थी। यहाँ लेरिसा खुद को टच करती है जिसकी वजह से उसे होश आ जाता है और इस तरीके से अब जो कहानी है वो प्रेजेंट में शिफ्ट हो जाता है। होश आने के बाद लेरिसा को मालूम चलता है कि उसके पैर में कोई नुकीली चीज घुस गई है जिसे वो बाहर निकालती है। फिर वो अपने कपड़ों को फाड़ती है और उसे अपने पैरों पर बांध लेती है ताकि खून बहना बंद हो जाए। इस जख्म की वजह से लेरिसा को इतना ज्यादा दर्द हो रहा था कि वो उठ भी नहीं पा रही थी। तभी वो अपने पीछे एक लड़की को देखती है जो कि सीट पर बैठी हुई थी लेकिन वो मर चुकी थी। लेरिसा उठने की पूरी कोशिश करती है लेकिन वो नीचे गिर करके बेहोश हो जाती है क्योंकि उसे दर्द बहुत हो रहा था। यहाँ पर सीन कट होता है और हमें थॉमस नाम करके एक इंसान को दिखाया जाता है जो कि एक एजेंट है। थॉमस के पास कर्नल ने कॉल किया था ये बताने के लिए कि मॉस्को के लिए जो प्लेन निकला था वो क्रैश हो चुका है। अब थॉमस का काम था कि प्लेन के मलबे को ढूंढना और सारे लाशों को ठिकाने लगाना, और इस काम को जितना ही गुप्त रखा जाएगा उतना ही लोगों के लिए बेहतर होगा। लेकिन जितने भी लोग प्लेन में बैठे हुए थे उनके परिवार वालों को टेलीग्राम के जरिए एक मैसेज भेज दिया जाता है। हालांकि मैसेज में उन्हें ये नहीं बताया जाता है कि प्लेन क्रैश हो चुका है या फिर उनके परिवार के साथ कुछ हो गया है। थॉमस को एक हेलीकॉप्टर दिया जाता है ताकि वो जा करके प्लेन के मलबे को ढूंढे। इस दौरान जैसे ही लेरिसा हेलीकॉप्टर की आवाज सुनती है ना, तो वो हेलीकॉप्टर के नीचे आ जाती है। वो हाथ दिखाती है और इस दौरान एक पायलट उसे देखता भी है। लेकिन थॉमस का ये कहना था कि 5000 फुट ऊपर से नीचे प्लेन गिरा है, किसी का बचना नामुमकिन है। थॉमस की बाकी की जो टीम थी वो नीचे लाशों को ढूंढ रही थी। लाशों को ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि वो उनके परिवार वालों को दिखा सके। इधर जो लेरिसा थी वो वापस लौट करके अपने प्लेन के मलबे के पास आ रही थी, लेकिन तभी वो देखती है कि प्लेन के अंदर एक टाइगर आ गया है जो कि उस लड़की के बॉडी को खा रहा था। अचानक से एक आवाज वो टाइगर सुन लेता है और फिर वो लेरिसा की तरफ आने लगता है। वो तो किस्मत अच्छी थी कि ठीक समय पर ऊपर से हेलीकॉप्टर गुजरता है और टाइगर उसके पीछे चला जाता है। लेरिसा इस समय ये सोच रही थी कि आखिर वो किस तरफ जाए। इस दौरान वो लोकेशन का पता लगाने के लिए टेडी बियर में से एक सुई को बाहर निकालती है और उसी सुई की मदद से वो आधुनिक तरीके से एक कंपास बनाती है जो कि दिशा उसे बताता है। इस तरीके से उसे नॉर्थ के साइड के बारे में मालूम चल जाता है और फिर वो उसी तरफ आगे बढ़ती है। वो जैसे ही आगे बढ़ती है तब उसे पानी दिखाई देता है, जहां वो पानी पी करके अपनी प्यास बुझाती है। थोड़े से पानी को वो थैली में इकट्ठा कर लेती है ताकि बाद में पीने का काम आए। थैली में पानी को लेने के बाद अब लेरिसा आगे बढ़ती है। दरअसल वो बक को ढूंढ रही थी। वो प्लेन के बाकी के मलबे को ढूंढ रही थी ताकि वो बक को ढूंढ सके। इस दौरान वो गलती से नीचे गिर जाती है और जहाँ पर वो गिरती है वो दलदल था। यहाँ से निकल पाना उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता। वो तो किस्मत अच्छी थी कि उसे एक छोटा सा पेड़ मिल जाता है, उसी को पकड़ करके वो बाहर आ जाती है। अब वो थोड़ा सा और आगे जाती है जहाँ उसे थोड़ा ऊंचाई वाले हिस्से पर चढ़ना था। वो जैसे ही ऊंचाई वाले हिस्से पर चढ़ने की कोशिश करती है तभी उसका पैर डैमेज हो जाता है और वो फिर से नीचे आकर के गिरती है। लेकिन नीचे गिरने के बाद भी वो हार नहीं मानती है, वो उठती है और फिर से ऊपर चढ़ना शुरू कर देती है। इस तरीके से ऊंचाई को पार करने के बाद जब वो ऊपर के साइड में आ जाती है तभी उसे सामने फिर से टाइगर दिखाई देता है जो कि बैठा हुआ था और गलती से उस टाइगर की नजर लेरिसा के ऊपर पड़ जाती है। अब वो टाइगर जैसे ही लेरिसा को देखता है तो उसका पीछा करने लगता है, लेकिन इस दौरान जो लेरिसा थी वो खाई में जाकर के गिर जाती है। खाई के पास टाइगर आता है और वो लेरिसा को देखता है, लेकिन वो खाई के नीचे नहीं उतरता है और यहाँ से चला जाता है। जब लेरिसा खाई से बाहर आती है तब उसे एक बैग मिलता है। उस बैग में एक लाइटर था जिसकी मदद से वो रात के समय में आग जला पाती है। बैग में उसे एक लोकेट भी मिलता है। जब वो लोकेट को चेक करती है तब उसे मालूम चलता है कि आखिर ये बैग किस इंसान का है। दरअसल वो इंसान भी प्लेन के अंदर इनके साथ में बैठा हुआ था, वो भी अपनी बीवी से मिलने के लिए जा रहा था। अगले दिन सुबह हो जाने के बाद लेरिसा फिर से छोटे मोटे रास्तों को पार करते हुए आगे बढ़ती है। ऊंचे पहाड़ पर पहुंचने के बाद वहां से जब वो नीचे देखती है तब उसे प्लेन का मलबा दिखाई देता है। उस प्लेन के मलबे को देखने के बाद लेरिसा नीचे आ जाती है। लेरिसा ये सोच रही थी कि प्लेन के अंदर उसे कुछ मिल जाएगा जिससे वो किसी के पास कांटेक्ट कर पाएगी। प्लेन के पास जाने के लिए एक झरने को पार करना था और उस झरने को पार करना इतना आसान भी नहीं था, लेकिन लेरिसा इसे पार करती है और इस तरीके से वो प्लेन के मलबे के पास पहुंच जाती है। अब यहाँ पहुंचने के बाद उसे मालूम चलता है कि एक पायलट है जो कि मरा पड़ा हुआ है। यहाँ लेरिसा को एक फ्लेयर गन और उसकी गोलियां भी मिलती है। फ्लेयर गन को लेने के बाद वो फौरन उसे रिलोड करती है और हवा में शूट कर देती है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होता है क्योंकि आसपास जब कोई है ही नहीं तो उस फ्लेयर गन को देखेगा कौन। इधर जो लेरिसा की माँ और पिता थे उन्हें भी बहुत टेंशन हो रही थी। लिसा के कहने पर लेरिसा के जो पिता थे वो साथ में जंगल की तरफ जाने के लिए फैसला करते हैं क्योंकि वो अपनी बेटी को खुद से जा करके ढूंढना चाहते थे। यहाँ पर जब ये लोग आते हैं तब हम यहाँ पर बक के माँ को भी देखते हैं, वो भी जंगल के अंदर जा करके बक को ढूंढना चाहती थी, लेकिन यहाँ पुलिस वाले नाकाबंदी करके बैठे हुए थे, इन्हें आगे नहीं जाने दे रहे थे। जिसके बाद बक की जो माँ थी वो नाकाबंदी को तोड़ करके अंदर चली जाती है। कार सीधे जा करके मेन ऑफिस के बाहर रुकती है। अब यहाँ का जो इंचार्ज था वो लिरिसा के पिता को अच्छे से पहचानता था। इन दोनों के बीच में दोस्ती थी। इसी वजह से इन लोगों को अंदर जाने का मौका मिलता है और ये लोग अंदर जा करके थॉमस से बात करते हैं। इन लोगों को ये जानना था कि आखिर प्लेन के साथ हुआ क्या है और इनके बच्चे कहाँ पर हैं। जब इन्हें मालूम चलता है कि प्लेन क्रैश हो चुका है तब इन्हें बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है, लेकिन अभी भी ये लोग इस उम्मीद में थे कि शायद इनके बच्चे अभी भी जिंदा हो सकते हैं। लीसा अपने बच्चों की तस्वीर थॉमस को देती है और इन्हें ढूंढने के लिए कहती है। वो थॉमस से कहती है कि हमें उम्मीद है कि हमारे बच्चे अभी भी जिंदा हैं, उन्हें बस एक बार ढूंढो, जिंदा या मुर्दा, हमें बस अपने बच्चों को देखना है ताकि हमें तसल्ली हो जाए। अब लीसा के कहने पर थॉमस एक बार फिर से जंगल में जा करके बच्चों को ढूंढने के लिए तैयार हो जाता है। इधर हमें लेरिसा को दिखाया जाता है जो कि बक को ढूंढते हुए काफी ऊपर आ गई थी, जहां बहुत ठंडी थी। मौसम ठंडा होने की वजह से वो आग जलाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन लाइटर काम नहीं कर रहा था। ठंडी को कम करने के लिए वो एक पॉलिथीन को उठाती है और उसे अपना मुंह ढकने लगती है। अब ये चीज करने से उसे थोड़ा बहुत राहत तो मिलती है। तभी लेरिसा को ऊपर के साइड में एक बैग दिखाई देता है जो कि पेड़ से लटका हुआ था। लेरिसा उस बैग को इस उम्मीद से नीचे उतारती है ताकि उसे उसके अंदर लाइटर मिल जाए, लेकिन बैग को नीचे उतारने के बाद लेरिसा को मालूम चलता है कि ये तो बक का बैग है। अब बैग को देखने के बाद लेरिसा को मालूम चल जाता है कि बक भी आसपास ही कहीं होगा। तेज बारिश हो रही थी, लेकिन फिर भी वो उठती है और बक को ढूंढना शुरू कर देती है। थोड़ा सा आगे जाने के बाद जब वो नीचे देखती है तो खाई के पास बक की बॉडी पड़ी हुई थी। इधर जो थॉमस था वो अपने इंचार्ज के साथ मिल करके फिर से बच्चों को ढूंढने के लिए जंगल में आना चाहता था। हालांकि पायलट का कहना था कि शाम होने वाली है, हम जंगल में नहीं जा सकते हैं, लेकिन थॉमस के कहने पर वो तैयार हो जाता है। लेरिसा जब बक के पास आती है तब उससे वहम होता है कि बक जिंदा है और वो उससे बात कर रहा है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। बक की मौत हो चुकी थी, वो सीट पर शांति से बैठा हुआ था। कुछ समय के बाद लेरिसा को फिर से हेलीकॉप्टर की आवाज सुनाई देती है और कुछ समय के बाद लेरिसा को एहसास हो जाता है कि बक मर चुका है, वो जिंदा नहीं है। इधर जो हेलीकॉप्टर था वो पहाड़ पर आकर के लैंड करता है और सभी लोग नीचे उतर करके बच्चों को ढूंढना शुरू कर देते हैं। अचानक से लेरिसा जब उन लोगों की आवाज सुनती है तब वो पहाड़ के ऊपर आना शुरू कर देती है। वैसे खाई बहुत नीचे था, लेकिन फिर भी बड़ी मुश्किलों से वो ऊपर आ जाती है। ऊपर आने के बाद वो फ्लेयर गन को चलाती है, जिसकी वजह से उसकी लोकेशन के बारे में बाकी के लोगों को मालूम चल जाता है। अब इस तरीके से लेरिसा को ये लोग ढूंढ लेते हैं। प्लेन में इतने सारे पैसेंजर थे, लेकिन लेरिसा के अलावा कोई जिंदा नहीं था, सबके सब मारे गए थे। लेरिसा ने भी खुद को सरवाइव किया, इसी वजह से वो जिंदा है। खैर दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का दिल से शुक्रिया।